इसे में हजिवास ग्रा में मोजूदू मेरे साथ एक बासा मोजूद है बासा आपरो नाम जावनी चाहूं बाभुलाल बाभुलाल जी में मारवाडी में बोलनू आप हम जाओ आपरे हम जमाजी गाव में केड़ो सर्पंच ही जा आपने गर में गाव में सर्पंच पहला तो संथ सभाव वाला दूसरी बात बीना लाले चवाला क थीसरी बात हर वक्ती को आदर से बुलाये और उसके पाच में बिठा दे और उसकी जो कुछ तकलीम है उसको सुने और उस तकलीम का समाधान करे गिना वासा आपनी उम्र किती है मेरी उमर 80 सी बरष कि ऐसी शाली उमर है वासा में थानु आज जाए लिगावं में समझ्चे कहीं और लिगाव में समस्जा देखो सा पहली बात वह ठुकिन समस्जी हो नगा पानी नहीं आया करें कैसा अब मुगर्म आवे मामु का अभी भी को नी दूसरी बात लाइची जो समझा ऐसी ऐसा के एं शामरा टेम में खाने जेम बेग उन टेम लाइच कटे वाई ए घंटों बढ़नी आवे खुई जावे आदी जटे पर लाइच आवे बाह माने काम दू मारे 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 मारें नलडगा में रखुई सब्सक कंटा मां खुली बात करनी है अपने कोई डर्नेरी जरूत नहीं है मैं क्यों नहीं खाए करनी काट दी लें डेंका फोल नहीं नहीं चाहिए और सरकारी लाप दे खिरू लाप नहीं कोई नहीं नहीं दे गया है अधिवाद इसे दूज़ना खड़ा रिवड़ा एन वादिया कुण है अब बढ़िया चो देखो साब के बढ़िया तुमाने जीए तिन जो को काम करी जुको बढ़िया लागी पहला किने के निशेका पहला तिनी के विजे कहई से खारो है मिचो है वो तो अपर थाक अगनी थाक अजरी मिचो लाग एक वाद से मिचो है कईसा वासा में जानी जो एन फेल आ जो को सिर्पंजा व्यकर रहा है वेता हातों घड़ी ठीकी बिना लोग वा रहा हा लेकिन काम नहीं भी हो काम नहीं रही हो सही बात किया मैं तो साब बात कियो चाहिए बढ़िमार बार भी कि वाद पेट में पॉला को नी दुनिया जो आज का शरकारी नोकर है शरकारी नोकर है पेट में भूक है जोरदार में जान के हुँ पर लिया थरजट बनाईगी आप आँ बात सामें एक वाद जानी चुमियाई ने पूरा हजिवास ने धुरकोट माइन घूम्यों धाना लोग अट कम बोले लोग थानताई बोलनी नी पारिया में जगजगा फिरियो एक थाई एक असी साल ला उमर वाड़ा लागा मनिन गामर माईन तो ये थे हाजिवास गाम के एक वर्योबद बासा जो इनके दिल की बाती खुलकर बात की अलबता इसे हाजिवास धुलकोट गाम की मैं बात करना चाहूं तो इस गाम में कोई लोग है जो वर्द वर्द बासा है मेरे दाले समाने लेकिन बोलने वाले नहीं है इनकी हिम्मत को मैं दाल देता हूँ तो यह थे हाजिवास ग्राम के वासा अब मैं आपको आगे ले चलता है दोस्तो नमस्कार जेता न्यूज में आपका स्वागत है मैं हाजिवास आईवी खान और आप देख रहे हो जेतार का सबसे बड़ा जेतार न्यूज यूट्टूब चैलल आज मैं राइपूर पंचेश समित्य की हाजिवास ग्राम पंचेशित मुखेले पर मौजूद हूँ हाजिवास के बारे मैं बताना चाहूँगा कि आज़ादी से पहले ही कालिन में बर और हाजिवास उस जमाने में ग्राम पंचेशित हुआ करती थी और एक इस ग्राम पंचेशित के बारे में एक और बात है कि एक जमाना था जब विराट्या में ये ग्राम पंचेशित हुआ करती थी उसके बाद वापस हाजिवास ग्राम पंचेशित बनी और उसके बाद वापस हाजिवास को विराट्या में तबदिल किया गया लेकिन आ सामन्य पुरुष की सीट है गतचुणाव की बात करूं तो घत वार भी साइथ सामन्य पुरुष की सीट थी तो बारहाल इस चुनाई माही समर में इस वार दो प्रत्यक्सी अपना भागया अजमारे है एक है हाजिवास राजगर्ण के शिरी सरुण सिंग्जी जो पैसे से ए हमाने में जेताण में अच्छे एक अधिवक्ता भी रह चुके है और एक है भाई हनुमान वावरी कुल है इस हाजिवास की बात करूँ तो कुल है या नोवाड है और तीन हजार से अधिक यहां मददाता है गाउं में अनेक समस्या हलांकि आपने पिछले दो बार आप इसे ग्राम पंजित के सरपंज भी रहे लेकिन कई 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 समस्या जैसे से गाउं बढ़ते हैं समस्या उसी अंदाज में बढ़ती रहती तो मेरे वे साथ मोजूद है ठाक स साथ और पूर सरपंज साहब मैं जाना चाहूंगा सर से आप किस उदेशे को लेकर इस बार फिर अपना भागिया अजमानी जा रहे हो नंबर एक तो गाउं के विकास के लिए में तो गाउं का विकास से पहले भी किया है और अब कुछ बाकी रह गया है तो वो पूरा करना है और अभी मेरे से पहले सरपंज थे स्याम सिंजी नहीं काफी अच्छा काम किया और अब यह है कि उनके भी कुछ काम अधूर रहे गए तो वो भी सब पूरे करने है एक नमबर तो यह दूसरा यह कि गाउं में दिन प्रती दिन लोगों की जो है गुंडा गिर्दी अब ध्यान में रखके उनका भी सब निफ्टरा करना है उनको भी समजाना है परे तो समझाएंगे उनको फिर नहीं तो दूसरी कारवाई से उनको ठीक करें यह में दूई सर एक बात और वतना चाहूंगा इस ग्राव में जो विराटिया से हजिवाज तक आते हैं सड़क बहुत खराब है बहुत खराब है जिसके बारे में कुछ कहा नहीं सकता कि इतनी दयनी आलत हो रही है उसका कारण यह कि इसका ठेका हुआ था ठेकेदार ने क्या किया कि जो लोगों पेपर में भी दिया लेकिन अभी तक यह गवर्मन पीड़ोडी पाण ने इसकी परवन ही कि यही गर है कि सब आपस ठेका होगा दूसरा ठेका होगा जब करेंगे यह अहलत है सर मैं जानना चाहूँगा आप यही सरफंच चुना में विज़ई हो जाते हो आपकी पहली प्रात्विकता क्या रहेगी तो गाओं का विकास, में चीज गाओं का हर चीज का विकास हो, हर गड़ी का हो, घर-घर में पाणी के नड़ पहुंचे, सबसे बड़ाती है कि है जवाई बांध की जो इसकी में वो यहां लागू हो गई है, टंकी बन गई है, लेकिन अभी तिक चालू नहीं हो तो उसको च पाणी की हमारी यहां कमीनिक चाहिए जवाई का नहीं आए तो भी हमारी यहां पहले मैं सरपलता जब दो जगे से पाणी एक तो दागला से आ रहा है, और यह अमारा खुद के गाओं कर जो नदी है वहां से भी पाणी आ रहा है, इसलिए पानी की लोकल कोई प्रॉब्लम पर दो तराज कोट, गांधी दाम बाहर रहते हैं दिल्ली में भी हैं और बाकी यहां पर जो लोकल मजदूर हैं वो सब नरेगम जाते हैं, नरेगम ही काम करते हैं जादाते हैं मेरे साथ और भाई साब मोजूद है, नाम जानना चाहूँगा, क्या नाम आपका? मेरे नाम चितन चोवान है, चोवान साब आपका सौगत है, मैं जानना चाहूँगा, आप किसी का नाम नहीं बता होगे, अपने लिए सब बराबर है, आप भी बराबर है, और आपके फरति दिन्दी भी बराबर है, आप कैसे सर्पन चाहते हैं इसे हाजिवास ग्राम इनका वो कारेकाल कैसे था इनका? इनका वो कारेकाल बहुत अच्छा था और बहुत अच्छा विकास करा इन्हों ने एक सामवनिय रूप से ये कहा जाता है, चुकि राजगरणा है, राजपूत समाज से आप तालूग रखते हैं, तो कई बार आने जाने में समश्य रहती है, वो समश्य तो नहीं है, आपके घर के दर्वाजे खुले रहता है या कोई ये कहता है कि दाता आता तो मेड़ी मे आता है, रात को भी आ जाता है, तो उनका उटके काम कर देते हैं, काम के पीछे कभी बी कैसा भी काम हो मना नहीं करते हैं, यानि सब को साथ लेके चलते हैं, सब को साथ लेके चलना होला है, बाज साब आपका नाम जाना जाओंगा, क्या नाम आपका, ललित कुमार से, कहां तक परिदलीगों भाज साब मैंना भी 12 थी परिकसा दीए आपके ग्राम में आगामी 28 सित्वर को सर्पंचों के चुनाव है दो परत्याक्षी मेरदान में है कैसा सर्पंच आते हो और आपके गाम की फरमुक समझ्षय क्या है जिसे आप आने सब्सक्राइब वाले सर्पंच से समझ्या का समधान चाहते हो तरह हमें तो सर्पंच एक सर पड़ा लिखा सब जानकारी वाला ऐसा सर्पंच यह जो हमारे गाउं का विकास कर सेके सड़क बना सेके पानी की विवस्ता कर सके रोड लाइट लगा सके जविवको को रोजगार परदान कर सके और गां का कोसल हो हैसा हम स चानते हैं इया आपका नाम जानना चाहांगा क्या नाम का मेरा लाइद आ जिकास पह जाननाandin शालगया जानना चाहांगा ऑगामी जो अभी तक कार्य काड़ी में सुर्मान सराणसिंह जी कर्वाहर कर मिद the living काम हुआ है कि उन्हें की हिसाब से अब वापस गाह एक बार वापस आते कि एक बार से सबक्साब स्रिमान स्रावन सिंजी राटोट को वाप एक बार सरपंज बनाएं और अच्छा विकास है और विकास करते रहें और करते हैं भी है ड़्यांट कर अफने पचाजफी होुए थी अपने पंचय पने होश्पिट्र मनें जो कर देखा है और जो दालया से पानी गारें में काम हुआ है वो चालिस साल से मतलब पानी आता है यानि कि आप इनका कारेकाल फसंद करते हो और उमीद करते हो कि वापस यह जित यह अलग बात है चुनाओ का फैसला है चुनाओ में हारजित होती रहती है इसे हाजिवास ग्राम पंचित के लगबग 3,000 से अधिक मत दाता है उनको यह देखना है कैसा सरपन चाहिए क्या सरपन चाहिए भाई साब सिर्मान जी से नाम जानना चाहूंगा कैसा सरपन चाहते हैं आप अपनी ग्राम पंचित लेकिन कुछ विकास कारिये ठप हुए अभी जो यह अपने क्या नाम इसका साल बर से और वह अदूरे काम पड़े हैं जो अब जो सरपन चाहिए और जो पर में सक्षम है और जो पड़ा लिका है वही करवा सकता है क्योंक जो काम अदूरे हैं उनको वापस चालू करवाने में तो समझदार और पड़ा लिका हो वही काम करवा सकता है अनुभव भी जरूरी है इनको तो शुरू से अनुभव है और दो बार सरपंज रह चुके हैं इसलिए हम तो यह चाह रहे हैं कि वकिल साफ सरवन सिंग जी कोई सरपंज बने आपकी नजर में इस ग्राम में परमुक समझ समझ यह कि गंदगी और वह जो जब सरपंज बनेंगे सबसे पहली परात्मिक यह गाओं स्वच्छ और वह परदान मंतरी जी की यह है इसलिए हम यह चाह रहे हैं कि जैसे कि सबसे पहले तो यह गंदगी वाला काम है जो हम इनका जो सबसे पंसाइट का काम रहां के लिए आपकी नजर में जो यह सड़क की समझ की समझ्या नहीं है? हलांकि बहुत सारे लोगों के संदेश थे बहुत सारे लोगों से मिलने की मेरी इच्छा भी थी लेकिन कर्शी का कारिय चल दा है अधिक तर जो लोग है जो खेतों में वहुत से तो बारहा लेते हैं एक ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद एक बार फिर आप का स्वागत है मैं इस समय हाजिवास इस तित एक ग्राम की हताई पर मोजूद हूँ जहां बड़ी संक्या में ग्रामिन मोजूद है और एक परत्याक्सी भी मोजूद है सबसे आगरे करना चाहूंगा कोरुणा माद संक्रण को लेकर सोशल डिसेंज रखनी चाहिए चेरे पर बाख्ष रखना चाहिए यह मेरी और से हिदा है और सरकार की और से भी हिदा है चुकि देश बर में कोरुणा इन दिनों तेजगति से फेला तो वाराल बात करते हैं मैं भायसाब का नाम जानना चाहूंगा आगामी दिनों में हाँ भाई साबberry आहां आपसे जानना चाहू इनके वीज मुकावला है आप कैसा सर्पंच आते हैं एजे निटल रूप से बताना गाउं की समश्या क्या है जिसका आप समाधान चाहते हो हमारा बावरी समाज की तरफ से हनमानगराम बावरी को हम उमिद्वार के रूप में आगे लाया हैं तो हम यही आप से निवेदन करना चाहते हैं कि सर्पंच ऐसा होना चाहिए जो लोग लाडिला हो जो गाउं की सेवा में गरिबों की सेवा में गाउं के विकास में अपने तन मन धन से 24 गंटे अपने पब्लीक के साथ रे करके उनकी मन की भावना जान करके और उनकी क्या कम्या है उनके साथ में उनका क्या तकलीब है किस-किस जगे पे किस-किस चीज का विकास होना चाहिए और उन घरों में लाइट नहीं है गटर नहीं है संडला स्लेटरिंग बातरूम नहीं है रोड रस्ता नहीं है और किस किस परकार की रोड रस्ते जो खेतों में जाने के लिए बेरों पे जाने के लिए आने जाने के साधन के लिए तो जिस जिस तरह की इन लोगों को कमी लगती है या हमको भी जिस जिस चीज की कमी मालूम है उन सबी चीजों को हम लोगों की सेवा में उपस्तित जल्द से जल्द उनकी मांगें पूरी करना चाते हैं और हमारे गाउं की जो हजिवास ग्रम पंचाइद की जो तीन गाउं सामिल हैं हजिवास से दुलकोट और तीसरा एक लवा मारी है इन तीनों गाउं को द्यान में रख करके आज दिन तक आगे के जो सरपन साब रहे हैं उनों ना भी उनकी सेवा जिस तरह से गाउं की पबलीक की द्यान में रख करके कमियां पूरी की हैं तो हम भी आज बावरी समाज गाउं से पबलीक से यही वादा करते हैं कि हम भी हमारी तन मन और धन से हमारे धन मतलम हमारा पूरा मन वो आपका धन है उससे जितनी भी हमारे से सेवा होगी राद-दिन जुड़ करके आपका साथ सेकारत से और आपके还有 सुझावं से जो मिलकर करके अपन गाम का विकास करेंगे और इस गाम को उजवल बनाएंगे मैं आपके पास फिर हताली नहीं यह कोई राजनितिक मज नहीं यह कोई चुनाई सबा नहीं है यह जेता नियूज का मंच है मैं सीरी हनुवान जी बावरी है जो साइत इसे हाजिवास ग्राम पंचेत के 57 के फरत्याक्सी है मैं जानना चाहूंगा हनुवान जी आप से किन मुद्लो को लेकर चुनाऊं लड़रे हो इसे हजिवास ग्राम मैं मैं मेरी समाज के मुद्दा से आगे आया हूँ सितर साल से हमारी समाज बिछडी हुई है और सितर साल से हम लोग केंडेट बनने के लिए बना करके हमारे को बार निकाला है और उसने विचार किया कि सितर साल तक हमारे को केंडेट नहीं बनने देने का एक ही करण है आपकी फिड़ा में समच आप कहरना चाते हो आजादी के बाद हम जिससे फिछड़े लोगों को आगे नहीं आने दिया और 6ơ साल के बाद हमारी समय में ऑकत्ति होकर के हमारा नाम लिकाला हमारा नाम के लिए हम को हराने के लिए बड़ी तागप लगा रहे हैं और अब हमारी समाज का केंडर बना बाद निकले हैं और हमारे साथ पपली आम पपलीक भी है। मैं जाना चाहूंगा हनुमान राम जी गत शर्पसाब जो बी थे उनका कार्यकाल कैसा था आप किस रूप में देखते हों। उनका कार्यकाल 21 सर्थे की उसमें से एक भी सर्थ हमारी फूरी नहीं हुए। पूरा करना चाहते हैं। से कोई बता सकता है एजे नूटल होकर बता सकता है अपनी बात हाँ नाम जानना चाहूंगा आपका नाम जानना चाहूंगा। बताना किसी का अपने लिए सभी समान है। कि सबसे पहले गाओं में अमन सांती रहे। उसके बाद जो मूलबूत सुईदा है जैसे सड़क है, पानी है, बिजली है, वो वेवस्ता सही रहे। कि मैं अभी विलाट्या से हाजिवास तक आया, यहां कि सड़क इतनी जर जर गाओं वाले कोई बोलता हैं क्या। इसलिए हम लोग चैन्ट चाहते हैं। अभी जो पाउर अभी इलेक्शन के टाइम में बद्दा आता के पास पाउर होती है वह वह पांच साल तक तक फिर तो वह यह यह चांच चले जाने के बाद में तो फिर वापस पांच साल का वेट करना पड़ता है और कोई वाई साब है सबको उमुक का दिया जा रहा आप य क्या नाम है वास आपका मारे नाम रूपा राम है रूपा राम जी मैं जान निचे हूं इन गाम वाईने कई कई समस्या है इस गाम में बहुत समस्या है बहुत सारी समस्या रस्ता की समस्या पानी की समस्या नलका की समस्या नलिया की समस्या यह बहुत जैने के जागा जाग और समर्दान करके इस गाम को आगे लावे उसकी बाज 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 दिने बाज हो गए एक बात और बताना चाहूंगा बड़ी संक्या में यहां मददता मोजूद है और देश बर में ये वीडियो देखने वाले से भी आगरे है सरपंच या अन्य कोई चुणा हो उस चुणाओं के दोरान हो सकता है कोई परत्याक्सी मेरा जैसा परत्याक्सी मददतों को लुपाने के लिए पैसे भी देंगे आपको सराव भी पिलेंगे आपको लालच भी देंगे लेकिन आपको ये देखना होगा उस लालच में आपको नहीं आना चाहिए चुकि ये चार दिन की चार दिन में आप सराव पिलोगे फिर आप ऐसे लोगों से विकास की उमीद कता ही नहीं कर सकते फिर फिर आप किस ऐधाम जी कैसा सरफंच तो अपने लिए सबी सरन्च अपने लिए बराबर है दोनें कशिब को चाहते है और सबस्त ओंद करेंगे हुआ मतने शचलों कर दो जरूर मेरा लगाकड करेंगे वह जदेखाना रहला है वह मारो जीते का तो एकाम करेंगा आपको उम्मीद है यह च्छुनाव जीतने के बाद आपके काम करेंगे ऐसा नहीं है भोड सारे लोग और सरत लोग है जो चुनाओं में वाडने करते हैं जनता से वाडने करते हैं और वादों के आद के वाद हो वापस गाला कर elder प्रेंप्लेट लेका है उन्होंने जो कोई भी राज सर्पंच उन्होंने 21 वादे किये लेकिन यह बता रहे यह वादे हुए नहीं हो यह अलग वात है वाइसाब से मैं जानना चाहूंगा क्या नाम है बेटा दे रहा है थोड़ा जोर से बोलो मैं कम सुनता हूं मैं नाम अच्छी बात नहीं है आपकी उमर पढ़े की उमर है पढ़ना चाहिए आपके ग्राव में 28 सित्रमर को चुना है आप मैं मैं सब के पास हुँगा एक वार मेरी बात तो पुरी होने थो मासूम भाइशाब है मैं क्याना चाहूंगा 28 सित्रमर को चुना है कैसे सर्पंच आत संवसजय हो बहुत अंभार है सबसे बड़ी समस्य सबसे बड़े समस्य अने वाली चलत्स है यह चलना भी क्षट्चल है। अब क्र Wuhan स्वस्क्राइए, युवा वह 2-1 दो शि तर मॉर्म नहीं है। कि gets bikini लिए सदे एक पड़ाइबार काम करना चाहिए सिर्भाइब का विकाफ लाइब है किये यह अमारी जाना है जिसको मौका दिया जारा मैं भाइशाब से एक बार फिर निवेदन करना चाहुंड जा भाइशाब से निवेदने मारा हाँ जोड़ कर निवेदने कम सब्दों में एपनी बाद रखना समय का अबाओ है समय की एक सिमा है मुझे भी वापत जाना है चुकि घर्मी काम होजे में हलांकि थंडी चाहँ है बड़ी संक्या में लोग मुझूद है यह दिए सरपद्च का चुनाओ राते हैं मेरी ओर से तो सुब कामना है इनको दोनों उमीदवारों को सुब कामना है यह दी एक परसेंट मान लिया जाए कि चुनाओ राते तो फिर चुनाओं यह चुनाओं लोगतंत्र में चुनाओं में हारजीत होती रहती है और हार जीत एक शिक्क्राइब और कोई भाई साथ है जो बोलना चाहता है सब को अमोका दिया जा रहा है ऐसा मत कहना है हम से भुलुआ क्या नाम बता है आपने राजुराम जी क्या कहना चाहोगे सर मैं तो यह कहना चाहता हूँ कि 36 कौम को साथ लेके चलने वाला सरफंच जैसे हनवान राब जी है भाई साथ मैं आपकी बात सुनूंगा यहां जितने भी उमीदवार है मैं हजिवास की बात नहीं करा मैं बहुत ग्राम पंचईदों में फिरता मेरा काम ही है सब लोग 36 कौम 36 कौम है कहता है लेकिन बाद में एक कौम बनकर ही रह जाती है नहीं सर मालब जो सब को साथ लेकर चलने वाला सर्फंच होता ना जैसे आज हमारे यहां इतनी समश्या है मालब आप अभी इदर से आए हो यह रोड आज से नहीं है एक साल से ही हमाला प्ञारे आगे लेकर आएंगे तो बहरा हाल लेते हैं आपसे वीराई चुकि घर्मी का मौसम है समय का अभी अबाव है हमें और कई ग्राम पंचित जाना है तो मैं अपने तमाम दर्सों को से ये वाला करता हूँ कि कल एक और नए ग्राम पंचित आपके सामने लओंगा जैसा कि सिलसिलेवार में लगातार लेता आ रहा हूं तो दिए मुझे इजाजत मैं आई भी खाल जेतार न्यूज के लिए आप देख र प्रेस करना ने भुले और चैनल को सस्क्राइबर करना नहीं मुले दन्यवाद जैहिन नमस्कार